तो कई जिए दोना स्मार्ट वाचे सीने एरोपे गे अंदर पेस्ट एमनेट डिस्प्रेय स्पार्ट वाचे से एक तरफ है फायर वोल्ड रॉक और दूसरी तरफ है पोल्ट रॉवर प्रो यह अगर नहीं देखा तो इनना लोग की अन्बॉक्सिंग और डिटेल रिवीव हमारी चैनल पे अप्लोड इट है यह दिए आपको देखना है तो लिंक आपको डिक्षेशन में मिल जाएगी तो आप जाके देख सकते हो तो वाई आज की इस वीडियो में हम इन दोनों स्मार्ट वाचे का डेटेल में कमपैर्जन करेंगे और आपको बताएंगे कि आपक सी है बट जाद अच्छी कौन सी है ये भी तो पता चलना चाहिए तो इस वीडियों लास्ता गोने रहना लेस्ट स्टाड़ेट सबसे पहले भाई हम इन दोनों स्मार्ट वाचे के बिल्ड इन डिजान के बारे में बात कर लेते हैं यह दोनों ही स्मार्ट वाचे राउंड में मिलने वाली है और उसी के साइड में आपको दो बटन देखने हो मिल जाएंगी एक है रोटेटिंग राउंटन और एक है फ्लैट पुशेवल बटन यह दोनों बटन भी मैटलिक हैं अब अगर मैं इन दोनों स्मार्ट वोचे के लुक्स एंड इन हैंड फीलिंग की बा करूं तो दोनों स्मार्ट वोच वैसे तो काफी कमफर्डेवल हैं वाट फायर बोल्ट रॉक आपको थोड़ी सी हैवी देखने को मिलेगी क्योंकि इसमें 60 ग्राम बेट है बट रॉबर प्रो चुकि पॉलिकार में बिल्ट में यह पहनने में भी हलका फील देती है दोनों स्मार्ट वोच में आपको सिलिकन स्टैप देखने को मिल जाते हैं बट रॉबर प्रो के स्टैप मुझे काफी अच्छे लगे इसको पहनना काफी एजी हो जाता है बट फायर बोल्ट रॉक पहनने में थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो और वाई लुक्स डिजाइन और इन ह प्रो में आप कोई भी स्मार्ट वच करीद होगे तो आपको उसके साथ तीन प्रियर स्टैप फ्री मिल जाएंगे और इन दोनों इसमार्ट वचे में आपको मुल जाएगा अगर मैं इन दोनों स्मार्ट वचे की डिस्पले की बात करूँ तो फायर बोल डॉक मैं आपको 1 10.32 इंचे की एक एम रे डिस्पले मिल जाएगी जो की आलवेज ओन फीचर के साथ आजाती है और हां इसमें आपको दो आलवेज ओन स्क्रीन भी देखने को जाएगी एक एक डिजिटल और इस स्मार्ट वच में आपको 390 इंटू 390 पिक्सल एशन देखने को मिलने वाला ह और इसमें आपको साड़े 500 निट्स की ब्रैटनेस भी देखने को मिलने वाली है तो आपको चाए इंडोर हो चाए आउडोर कोई इशू नहीं होने वाला है और वहीं इसकी डिस्पले की ऊपर एक ग्लास कवर आता है जो कि इसको काफी प्रिमिम फील देता है बट वहीं ए इसमें आपको 466 x 466 pixelation का support मिलता है जो कि काफी higher pixelation है इस smartwatch को काफी sharpness प्रोवाइट करते हैं और इसमें भाई आपको एक है निट्स की बैटनेस देखने को मिलती है यूस करने में आपको visualty की बिल्कुल दिकर नहीं होने वाली बट भाई rover pro में आपको चिन काफी कम देख मिलने वाले हैं वहीं fireball rock में आपको multiple watchfish का support मिलेगा इंदोनों में आप अपने एक smartwatch लगा सकते हो अपना picture भी लगा सकते हो अब अगर मैं Bluetooth calling की बात करना तो fireball rock में आपको non-all Bluetooth calling का support मिलता है बट वहीं rover pro में आपको advanced Bluetooth calling का support मिल जाता है जिसके फायदे आपको पता है जैस हलो अरे एक नई smartwatch लीती तो आमने सुचा कि इसकी अवाज चेक कर ली जाए तो आपको ही कॉल लगा दिया बड़ी अवाज आरही है तो ठीक है भाई है रखूं तो कई जैसा कि आपने देखा इस smartwatch का जो calling का experience है वो मुझे speaker की थुरू थोड़ा सा down लगा मतलब थोड़ा लग रहा है वाज watch की है ठीक है मतलब phone जैसी लग रही है तो guys जैसे कि आपने देखा इसमें बाके ही मैं काफी अच्छा calling experience रहने वाला है आपका और इसकी speaker की जो loudness है वो भी मुझे काफी अच्छी लगी और वहाँ पे जो आपकी आवाज deliver होती है वो भी काफी सही होती ह और हाँ साथ भी आपको इसमें quick reply का feature भी मिल जाता है जिसमें आप अपना customized message भी add कर सकते हो app के थुरू तो भाई अलवार अगर मैं बात कर लूँ calling की तो रौवर परो में advanced bluetooth calling का support होने के वाई से इसमें advantage यह है कि इसमें काफी clear bluetooth calling होती है वहीं rock के साथ मुझे speaker का output काफी low है तो भाई calling के मावले में rover pro best है दोनों ही smart watches में आपको AI voice resistant का support मिल जाता है जो की काफी अच्छे से बर्ग भी करता है अब अगर मैं इननों smart watches की connectivity की बात करूं तो बोल्ट support करता है बोल्ट active app को इसके तुरू आप phone से connect हो जाओगे वहीं rock में on wear pro app का support मिलता है तो दोनों का ही काफी smooth UI लगा मुझे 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 कोई भी जर्क या फिर कोई भी लैक देखने को नहीं मिला दोनों smart watches में बट कुछ मामला हो है fireball rock का जो UI है वो मुझे काफी सही लगा जैसे कि इसके icon होगा मुझे काफी अच्छे लगे जैसे कि इसमें rotating crown button ह गया वो easy कर देता है इस smartwatch को use करने में क्योंकि आप इससे watch faces भी चेंज कर सकते हो मतलब multifunctional button है यह और इसे की उपर आपको जो फ्लेट पे चल बटन दिया है वो भाई sport mode का shortcut है और इसके screen पर आपको split screen का support मिल जाएगा इसमें जो short cut है वो सच में भाई काफी काम की चीज म अलारम हो गया camera control हो गया music control हो गया bad report हो गया सारे के utility features आपको स्टैप के इस smartwatches मिल जाएंगे बट bolt rover pro में आपको कुछ extra feature मिल जाते हैं जैसे की inbuilt game हो गया calculator हो गया SOS alert हो गया password protection हो गया तो यह features काफी useful है daily users में और वाई fireball rock में आपको password protection का feature भी मिलता है बट rover pro में आपको BP monitoring का feature भी मिलता है बट rock में आपको female health का support मिल जाता है तो वही इन सारी sensors की मैंने accuracy चेक करी है मुझे काफी सही लगी बट आप rover pro के जो BP monitoring है उस पर rely नहीं कर सकते हैं और अगर में sport mode को आते हूं तो दोने smart watches में आपको multiple sport mode का support मिल जाएगा बट अच्छी बात यह है कि rover pro में आपको सारे सारे sport mode smart watch में ही मिल जाते हैं जो की category वाइस अलग अलग दिये हुए हैं बट firewood rock में आपको watch में कमी sport mode देखने मोलते हैं आपको app के थूर इंपोर्ट करने पड़ेंगे इसमें और इन नहीं smart watches में आप सारी daily activities सारी सारी monitoring कर सक जैसे कि आपका calorie count हो गया है steps हो गया है बगयरा बगयरा अब अगर मैं water protection की बात में तो इन नहीं smart watches में आपको IP68 का photo production मिल जाता है तो आप बाई इन नहीं smart watches को पैन के डेड़ मीटर तक पाने के अंदर रह सकते हो 30 निट तर सारे के सारे social media handles के smart notification इन दोनोनी smart watches में आपको fire world rock की battery थोड़ी सी better लगी बट यदि आप always on screen और bluetooth warning के साथ यूज करोगे इन नहीं smart watches को तो यह दोनों ही smart watches एक दिन ज्यादा है ज्यादा डेड़ दिन या दो दिन का battle lap से ज्यादा नहीं निकालने वाली तो battle lap तो भाई दोनों की ही decency है और दोनों ही smart watches चार्ज करने में लगवाग दो घंटे के असपास साइम दे लेती हैं तो भाई यह तो हो गई इन दोनों smart watch के switcher जो भी हमारे तरफ से opinion review था वो हमने आपको दे दिया है अब अगर मैं conclusion की बात करूं तो यह दोनों ही smart watches अपने अपने price point पे काफी better है fire world rock इस time 35 रोपे की चल रही है बट मैं मैंने इसको 2800 रोपे में वाय करा था और बोल्ट रॉबर प्रो मैंने 25 रोपे की buy करी थी बट इस time यह smart watch 3299 की हो गई है लेकिन जब भी कोई sell चलती है तो यह दोनों आपने अपनी original price पे आ जाएंगी तो भाई तीने अरके around यह दोनों ही smart watches मुझे काफी अच्छी लगी लेकिन यह दी build quality और design को side में रख दिये जाए तो भाई बोल्ट रॉबर प्रो जैसी कोई smart watch नहीं हो सकती मतलब इस price point पर बात वाई कि यह आपकी personal choice हो सकती है कि आपको इन नोनों smart watches में से कौन सी buy करनी है तो भाई यही था आज की वीडियो में I hope यह वीडियो आपको पस प्रुदाए ओड़ लेकि ऑाऊ होने तो भाई सी वीडियो में Ida मियन आपकी यह अ थाए भाई होन अरत अन상